हेलो डियर पेरेंट्स और स्टूडेंट्स, counseling का दौर शुरू हो रहा है और अभी कुछ बच्चों की counseling हो भी चुकी है स्टेट वाइज, कुछ को अच्छे कॉलेज मिले हैं, कुछ ब्रांच में कंफ्यूज हैं और अब जोसा की counseling की तैयारी शुरू हो रही है। तो उस संदर्भ में ये वीडियो है जिसमें आपको कंप्यूटर साइंस, IT और ECE के बारे में कुछ क्लियरिटी दूंगा। बहुत सारे पेरेंट्स को और बहुत सारे बच्चों को इनमें अंतर नहीं पता कि क्या होना चाहिए, तो कुछ इजी से एग्जाम्पल से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। पहले मैं ये बताना चाहूँ चाहूंगा कि आपको कुछ लोग हो सकता है इस बात से मतलब एग्री ना करते हो, लेकिन ये ही तीन टॉप ब्रांच मानी जाती है अभी जो आजकल का सिनेरियो चल रहा है। हो सकता है बहुत लोग कहेंगे नहीं भाई ऐसा नहीं है, लेकिन आजकल ये तीन ट्रेंड में है सबसे ज्यादा। इसके बाद चौथे नंबर पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग आ सकती है। तो आज इनके बारे में समझे तो ये कैसे है, क्या डिफरेंस है इनमें। तो मैं एक छोटे से एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश करूंगा। ये एक फोन है, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन CS, देखो आप इसे सीई भी लिखा जाता है कई जगह, कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर इंजीनियरिंग, कुछ भी लिख सकते हैं। और बीई और बीटेक भी लगभग एक ही बात होती है, वो केवल नाम है, अदरवाइज बीई और बीटेक एक ही वर्ड है। तो सीएस और सीई, सीई और CSE तीनों एक वर्ड हुए, IT इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और ECE electronics communication and engineering, ठीक है। तो जैसे ये फोन है, ठीक है, हमने मान लिया कि भाई ये एक फोन, तो सबसे पहले जो आपको दिख रहा है इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी दिख रही है, तो इसमें सर्किट है, माइक्रो प्रोसेसर है, ये सब। तो इसको डिजाइन करने वाला पार्ट ईसी में आता है, ठीक है, यानी कि आप सीधा बोले तो हार्डवेयर। एक बात और है, यहां बिल्कुल एकदम क्लियरली क्लासिफाई कोई नहीं कर सकता, कम से कम मैं तो नहीं कर सकता, क्योंकि अब टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है तो मिक्स होती जा रही है ब्रांड। जैसे आपको एक छोटा सा एग्जांपल दूं, पहले इलेक्ट्रॉनिक शॉप हुआ करती थी, इलेक्ट्रिकल शॉप हुआ करती थी। इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे आपको टीवी, फ्रिज मिलते थे, इलेक्ट्रिकल शॉप पे पंखे, कूलर, हीटर सब मिलते थे। अब तो एक ही जगह मिलते हैं, और साथ में दिवाली में तो गोलगप्पे भी मिलते हैं। जब खुले पैसे नहीं होते उनके पास तो गोलगप्पे खाने को बोलते हैं कि हमारे यहाँ को खा लो आप। तो इसका मतलब आप बिल्कुल आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते एकदम क्लैरिटी से, लेकिन एक बेसिक आइडिया है। तो जो इसका हार्डवेयर है, ठीक है, वो किसने डिजाइन किया? इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में आया। तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में आते हैं माइक्रो प्रोसेसर, ये डिवाइस जैसे रडार, टीवी, है ना, इन सब के जो सर्किट्स होते हैं वो ईसी के अंडर आने चाहिए। अब कंप्यूटर साइंस में क्या आया, तो ये जैसे आप इस पे ये प्रोसेसर होगा, एंड्रॉयड होगा, या जो इनको विंडो फोन बोलते हैं, जो भी ये होते हैं इनके प्रोसेसर, जैसे आईफोन है, तो वो जो कोडिंग होगी, जो लैंग्वेज होगी जिस पे वर्क करेगा, वो पार्ट किसके अंदर आएगा? सीएस के। यानी कि आप कह दो सीधा सीधा ऑपरेटिंग सिस्टम कह लो, ठीक है। जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम बनाना है तो ऑपरेटिंग सिस्टम कौन बनाएगा? कंप्यूटर साइंस वाला। तो सर ये क्या करेगा? तो बच्चे इसमें आजकल बहुत सारे ऐप हैं, जैसे पेटीएम है ना, उबर, ओला, ये कैब है, और बहुत सारे बैंक के आपके पास ऐप हैं इसमें, है ना। वो सारे जो नए नए फीचर्स हैं जो हमें यूज करने होते हैं, वो ज्यादातर किसके अंडर आते हैं? IT के, ठीक है। जैसे मैंने पेटीएम लिख दिया, तो पेटीएम इसका एक इस्तेमाल हो गया, एक मॉडर्न यूज हो गया, तो वो IT के अंदर आएगा, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। आपका, आप इसमें व्हाट्सएप यूज कर रहे हैं, ये सब IT के अंदर आ गए, ठीक है। और अगर ओवरऑल देखें तो इनमें कोई अंतर नहीं है, दोनों ही लैंग्वेज भी यूज करते हैं, कोडिंग भी यूज करते हैं, तो ये बेसिक डिफरेंस हो गया। अब सर कौन सी ब्रांच लेनी चाहिए? तो देखो, सबसे पहले आपको डिसाइड करना चाहिए कि ब्रांच आपका इंटरेस्ट पे डिपेंड कर, आपका इंटरेस्ट कैसा है। अगर आपको इंटरेस्ट कंप्यूटर में है तो इन दोनों में से कंप्यूटर साइंस चूज करनी चाहिए, क्योंकि दोनों का लगभग काम एक जैसा है, ठीक है। तो कंप्यूटर साइंस ओवरऑल एक बड़ी मतलब जिसमें अपॉर्चुनिटी है तो ये लेनी चाहिए। लेकिन आपको नहीं मिल रही, कॉलेज बढ़िया मिल रहा है और ये नहीं मिल रही, जैसे फॉर एग्जांपल आपको डी देख रहे हैं आप और डी में कंप्यूटर साइंस नहीं मिल रही है और दूसरे कॉलेज में कंप्यूटर साइंस मिल रही है, जैसे आप कोई इससे नीचे का कॉलेज देख लो, ठीक है, जैसे यूएसआईटी आईपी में तो अच्छा कॉलेज है, लेकिन डी के मुकाबले नहीं है, तो वहां आप डी में आपको IT मिल रही है तो IT ले लो, दोनों एक जैसे हो गए, ठीक है। आपको बहुत ही बढ़िया कॉलेज मिल रहा है और फिर आपको लग रहा है कि यार ईसी से भी काम चल सकता है तो ईसी। अब इनमें थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, जैसे कॉलेज पे डिपेंड करता है, जो अच्छे कॉलेज होते हैं बहुत बढ़िया, तो वहां जो कंपनी आती है वो बढ़िया प्रोडक्ट लेने आती है, अच्छे स्किल्ड पर्सन लेने आती है, तो वो स्पेसिफाइड लोगों लेने आएगी कि भाई इसमें हमें कंप्यूटर साइंस में दो आदमी चाहिए, IT में ये चाहिए, ईसी में ये चाहिए, ठीक है। कई बार ऐसा भी करती है कि जो बड़े कॉलेज होते हैं, जैसे आईआईटीज हैं, टॉप कॉलेज हैं बच्चों, जैसे ये आपके ट्रिपल IT हैं अच्छे कॉलेज, एनआईटीज कुछ बढ़िया वाले, तो उन कॉलेज में क्या होता है कि अगर कोई कंपनी आई, मान लो दस कंपनी आई, तो दस में से आपको पांच छह कंपनी ऐसी होती हैं जो सबको मौका देती हैं, एक ही कॉमन रिक्रूटमेंट लेते हैं, समझाया। इनको भी मौका मिलेगा, ईसी वालों को, IT वालों को भी और इसको सीएस वालों को भी। लेकिन जैसे जो थोड़े नीचे वाले कॉलेज होते हैं, जैसे प्राइवेट कह दो आप, सबसे नीचे वालों को ही मान लो, तो प्राइवेट कॉलेज में भी आपको सबको मौका मिलता है। वहां कैसे? क्योंकि उन्हें मास रिक्रूटमेंट लेता है, लेना होता है, तो बच्चों उनको तो ऐसे काम लेने होते हैं, वो इंजीनियरिंग वाले काम है ही नहीं, वो डाटा ऑपरेटर वाले हैं, कुछ ऐसे ही कि आपको बता दिया कि भाई ये काम करना है आपको और पूरे छह महीने आपको उसी प्रोजेक्ट पे काम करना है, फिर नया प्रोजेक्ट आएगा उसकी ट्रेनिंग दे देंगे दस बीस दिन की, फिर उस पर काम शुरू हो जाओ। तो उनको तो एक मतलब मैन पावर चाहिए, स्किल नहीं चाहिए, समझ रहे हो, जो मास रिक्रूटमेंट होते हैं बड़ी बड़ी कंपनी में। जो बीच से के कॉलेज होते हैं वो जैसे कुछ आप एनआईटीज ले लो, सेकंड टायर कॉलेज कह लो आप उनको, उनमें क्या होता है बच्चों कि उनमें जो थोड़ा सा रेशियो जो है वो ज्यादा है, मतलब अगर दस आई कंपनी तो दस में से पांच तो कहेंगे कि नहीं भाई हमें तो कंप्यूटर साइंस वाला ही चाहिए, और पांच ये कहेंगे कि ईसी वाला भी चलेगा, ठीक है। तो ये आपको डिसाइड करना है कि आपको कौन से कॉलेज मिल रहे हैं, और अगर आपको अच्छी ब्रांच चाहिए तो सीएस लो, लेकिन अगर आपका इंटरेस्ट है कि नहीं मेरा हार्डवेयर में इंटरेस्ट है इसमें है तो फिर ईसी लो। तो इंटरेस्ट भी देखो और ऑप्शन भी देखो। हाँ, सबसे ज्यादा पैकेज इसी ब्रांच में होते हैं भाई, किसी ब्रांच में इतना पैकेज नहीं है जितना सबसे ज्यादा सीएस में ब्रांच में पैसा होता है, ये रियलिटी है, ठीक है। तो ये हो सकता है आपको इस बातों से कुछ आप मतलब सहमत ना हो मेरे, ये मेरे अपने विचार हैं, अपने तजुर्बे पे बोला मैंने।
तो अगर अभी भी आपको कोई और किसी ब्रांच जैसे कंप्यूटर साइंस, अभी हम आने वाले टाइम में बहुत सारे बच्चों से आपको मिलाऊंगा, अपने स्टूडेंट से मिलाऊंगा जो डिफरेंट डिफरेंट ब्रांच के बारे में आपको बताएंगे। तो और अभी भी आपकी कोई इससे कोई रिलेटेड क्वेरी है कि हाँ सी एस I T, मैंने पूरी उम्मीद करता हूँ कि मैंने आपको क्लियर कर दिया कि सी एस I T और ई सी में क्या डिफरेंस है बेसिक। अब इसके बाद आपको डिसाइड करना है, आपको अपना करियर चूज करना है। तो अपने आप ठंडे दिमाग से बैठ के सोचो कि जो ब्रांच में ले रहा हूँ उसका क्या होना है, उसमें पढ़ाई क्या होगी, ये सब, ठीक है। हम आपकी बस मदद कर सकते हैं, आपको एक बेसिक जानकारी दे सकते थे। Wish you all the best, good luck.